श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणी अनंत से घोषित परमाराध्य संत सदगुरु महर्षि मेंही परमहंस जी महाराज का प्रवचन। अनोर नियान महतो महियान। बंदौ गुरुपद कंज, कृपा सिंधु नर रूप हरि। महामोहतम पुंज, जासु वचन रवि कर निकर। प्रिय दर्शकों, अब मेरा शरीर उस समय तक आ गया है जिस समय भगवान बुद्ध ने शरीर छोड़ा था, किंतु मेरा ज्ञान अल्प है। मैंने गुरु महाराज से जो सुना है और अध्ययन से जो जाना हुआ है, वही आपसे कह देने का अवसर अभी मुझे मिला है। आप लोग सब जानते हैं, फिर भी कर्तव्यवश कुछ कहता हूँ। मैंने गुरुजी से सीखा है कि देखो, घर में कलह होता है, जिस गांव में रहो आपस में मेल नहीं रहने से वहां भी कलह होता है। इसी तरह देश विदेश की बात भी समझिए। इस कलह में कोई चैन नहीं पाता। इन कलहों को दूर करने के लिए धर्म की शरण लेते हैं। इस देश में धर्म के नाम पर बहुत से संप्रदाय भिन्न भिन्न नामों से आज हम पाते हैं और नए नए संप्रदायों की स्थापना भी हुई और हो रही है। जब कोई अपने ज्ञान से अपना संप्रदाय स्थापित करना चाहते हैं तो वे यह कोशिश करते हैं कि मेरे संप्रदाय की बात विशेष है और दूसरे संप्रदाय की कम। यह बात भी कलह पैदा करती है। गुरुजी ने कहा था कि भाई, कुछ ऐसा ख्याल रखो कि सभी संप्रदायों के अंदर जो सार सार उपदेश की बातें हैं उनको लो और देखो कि उसमें क्या रोचक है, क्या भयानक है और क्या यथार्थ है। उन्होंने मिलाकर देखा कि बाहरी और तौर पर सभी संप्रदाय भिन्न भिन्न हैं, लेकिन सार विचार पकड़ो तो किसी से अनमेल नहीं है। धर्म की शरण में जाकर उसकी सार बात को ग्रहण करो तो कलह, क्लेश, झंझट से बच जाएं। हमारे गुरुजी के घर में जो उनके पिता थे और परिवार थे, तुलसी साहब के शिष्य थे। तुलसी साहब ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है घट रामायण।
ईश्वर घट घट के वासी हैं, इसको कोई इनकार नहीं कर सकता। संतों की वाणी में जैसा ईश्वर का विचार दिया है, लोगों का विचार उससे भिन्न दिखता है। व्यक्त रूप में अर्थात इंद्रिय गोचर रूप ईश्वर दर्शन मानने से वह अनेक होता है और अव्यक्त ईश्वर इंद्रिय अगोचर होता है। जब अव्यक्त होता है तो वह सर्वव्यापी होता है। सर्वव्यापी होने से घट घट वासी होता है। तब किसी संप्रदाय वाले को ऐसा नहीं होता है कि हमारा ईश्वर घट घट वासी नहीं है। जो व्यक्त रूप अनेक है, वह अनेकता माया की है, न कि परमात्मा स्वरूप की, न शुद्ध आत्म स्वरूप की। जो विचार करते हैं, वे सबसे पहले का कुछ अवश्य मानेंगे। सबसे पहले का ऐसा मानेंगे कि जो अव्यक्त होगा, वह साधन नहीं होगा। जो सबको अवकाश देने वाला है, वह ऐसा नहीं मानने से आज जो विद्या मिलती है, उसका खजाना कहाँ है? जो सबसे प्राचीन है, वह अव्यक्त है, व्यक्त नहीं। वह इंद्रियातीत होने के कारण अव्यक्त है। जो शून्य भी उसमें समा जाता है। इसी को गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है, नभ शत कोटि अमित अवकाशा। इसमें भी उनको संतोष नहीं हुआ तो सौ करोड़ कामदेव, सौ करोड़ दुर्गा, सौ करोड़ इंद्र, सौ करोड़ आकाश, सौ करोड़ वायु, सौ करोड़ सूर्य, सौ करोड़ चंद्र, सौ करोड़ काल, सौ करोड़ अग्नि, सौ करोड़ पताल, सौ करोड़ यमराज, सौ करोड़ तीर्थ, सौ करोड़ हिमालय, सौ करोड़ कामधेनु, सौ करोड़ सरस्वती, सौ करोड़ ब्रह्मा, सौ करोड़ विष्णु, सौ करोड़ शिव, सौ करोड़ कुबेर, सौ करोड़ माया, सौ करोड़ शेषनाग आदि बड़ी बड़ी विभूतियों को कहते हुए कहते हैं कि निरूपम न उपमा आन राम समान रा, राम निगम कहे, जिमि कोटि शत खद्योत सम रवि कहत अति लघुता लहे।
अर्थात जैसे सौ करोड़ जुगनू को सूर्य के समान कहने से उसकी हीनता होती है, उसी तरह ऊपर वर्णित प्रत्येक सौ सौ करोड़ के तुल्य राम को कहने से राम की बड़ी हीनता होती है। लोग कहते हैं कि भगवान बुद्ध शून्यवादी थे। ऊपर वर्णित नव सत कोटि अमित अवकाशा के अनुसार गोस्वामी तुलसीदास जी भी यहाँ शून्यवादी हो जाते हैं। कुछ नहीं है ऐसा कहा नहीं जा सकता। कुछ कहाँ तक कहते हैं, जहां तक आपकी बुद्धि जानती है। बुद्धि से जो बाहर है उसको कहते हैं कि कुछ नहीं है। राम शब्द से हमको केवल व्यक्त रूप राम को नहीं लेना चाहिए, व्यक्त और अव्यक्त दोनों को लेना चाहिए। राम स्वरूप तुम्हार वचन अगोचर बुद्धि पर अविगत अकथ अपार नेति नेति नित निगम कह। रामचरितमानस। जो बुद्धि में नहीं आवे, कुछ नहीं कहा जाए तो शून्यवाद हो गया। यदि भगवान बुद्ध ने कहा कुछ नहीं है तो उन्होंने क्या गलत बात कही। शंकराचार्य को प्रच्छन्न बौद्ध कहते हैं और उनके लिए कहते हैं कि बुद्ध ने जो कहा है शंकराचार्य भी उसी तरह कहते हैं। कबीर साहब और गुरु नानक साहब अव्यक्त में ही अधिक रहे। स्वरूप अखंडित व्यापी चैतन्य से चैतन्य, ऊंचे नीचे आगे पीछे दाहिन बाएं अनन्य, बड़ा ते बड़ा छोट ते छोटा मीही ते सब लेखा, सबके मध्य निरंतर साई दृष्टि दृष्टि सो देखा। कबीर साहब उपनिषद में है अनोर्ण्यान महतो महियान। और बाबा नानक कहते हैं अलख अपार अगम अगोचरी ना तिसु काल न कर्म, जाति अजाति अजोनि संभव ना तिसु भाव न भर्म, साचे सचियार बिटहु कुरवानु, ना तिसु रूप वर्णु नहीं रेखिया साचे शब्द निशानु। वह है अवश्य है, उस पर अपने को न्योछावर करो। सोचो कि आदि में कैसा पदार्थ होगा। मंडल ब्रह्मनोपनिषद में पांच शून्य का वर्णन किया है। शून्यवाद कहो व ईश्वरवाद, कोई कुछ कहो, कोई हर्ज नहीं।
उसको पाने के लिए बाहर में जाने की जरूरत नहीं। अंदर में जहां तक बुद्धि की दौड़ है वहां तक माया है। तुलसी साहब की घट रामायण में है, सुन ए तकी न जाइयो जिनहार देखना, आप अपने में आप जलवाए दिलदार देखना। शेष प्रवचन कल के सत्संग में। श्री सदगुरु महाराज की जय।